अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मज़ेदार सा चिकन का पुलाव, सफ़ेद चिकन का जो पुलाव होता है सादा वाला, बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बन जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पुलाव बनाते हैं आज का। चलिए तो चलिए अब हम yakhni बना लेते हैं। उसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है 750 ग्राम्स चिकन, चर्बी निकाली हुई है, धोई हुई है, इसे एक पतीली में डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए तीन कप पानी, आप चाहें तो चार कप भी डाल सकते हैं। तीन चार सूखी हुई लाल मिर्ची, यहाँ पर मैं एक गड्ढा मीडियम साइज़ का लहसुन का डाल रही हूँ और एक छोटी प्याज है, ये अदरक है आधा इंच टुकड़ा, और एक टेबलस्पून सौंफ डाल दीजिए, एक टेबलस्पून धनिया साबुत वाला आता है वो डाल दीजिए, एक तेज पत्ता, एक डंडी दालचीनी की, यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चार पांच लौंग और इसके साथ साथ एक बादियान, चार पांच हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और मैं यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डाल देती हूँ, छः आठ काली मिर्च। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। यहाँ पर मैंने थोड़ा नमक डाला है, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच जितना। इसमें उबाल आ जाने दीजिए। उबाल आ जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए, ढक कर इसे पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए। मैंने फास्ट आंच पर रखा था, आप मीडियम आंच पर भी रख सकते हैं। अब इसका चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद क्योंकि पंद्रह मिनट हो चुके हैं। चिकन के पीसेस सारे निकाल लीजिए एक एक करके, और ये जो पानी जिसे हम स्टॉक कहिए या yakhni, ये जो yakhni बची है, पानी जिसे हम yakhni कहते हैं, उसे छान कर उसे भी साइड पर रख दीजिए। अच्छा, ये है तकरीबन ग्यारह कली लहसुन की और चार पांच हरी मिर्चियाँ। हरी मिर्चियाँ आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। इन्हें दरदरा पीस कर बिना पानी डाले हुए इसे पीस कर साइड पर रख दीजिए। यहाँ पर मैंने 600 ग्राम चावल लिया, आप साढ़े सात सौ ग्राम यानी कि गोश्त के इक्वली चावल ले सकते हैं, लेकिन पहले एक ग्लास से आप माप कर लीजिएगा। उसके बाद इन्हें दो तीन पानी से धो के साफ पानी में भिगाने रख दीजिए। मैंने आधे घंटे के लिए भिगाने रखा है। पतीली के अंदर मैंने तेल डालकर दो मीडियम साइज की प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक उसे फ्राई कर लिया था, जिसे हम बिरिस्ता कहते हैं, वो हो गया तो मैंने इन्हें निकालकर साइड पर रख दिया। अगर आपको बिरिस्ता नहीं डालना है तो ये आप स्टेप स्किप कर सकते हैं। अब तेल तो डाला हुआ है, उसी के अंदर मैं डाल देती हूँ थोड़े से गरम मसाले, सात आठ लौंग है ये, तीन चार हरी इलायची मैंने चार ली है, दस बारह काली मिर्च, एक बादियान, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो तेज पत्ता, एक छोटी चाय की चम्मच ज़ीरा, साबुत ज़ीरा चार पाँच। मैंने यहाँ साबुत लाल मिर्चियाँ भी डाली है। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इन्हें तेल में तड़तड़ा जाने दीजिए। जब अच्छे तड़तड़ा जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ सवा दो सौ ग्राम यानी कि चार मीडियम साइज़ की प्याज होगी, इसे बारीक स्लाइस करी हुई डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए तब तक फ्राई कीजिए जब तक पिंकिश नहीं हो जाती। जब वो कलर चेंज होने लगता है प्याज का तब वो पिंकिश हो जाती ना, बस वहां तक ही आपने ये प्याज को फ्राई करना है।
जब आपको लगे कि पिंकिश हो चुकी है और बस अभी कलर चेंज होने ही वाला है प्याज का, तो यहाँ पर डाल दीजिए दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। उसे भी डालकर बार बार चलाते हुए भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। जब अदरक लहसुन के पेस्ट का कच्चापन चला जाए तो हमने जो दरदरा पीस कर रखा है लहसुन और हरी मिर्च वो डाल दीजिए। डालने से पहले मैंने स्लो कर दिया था और अब डालने के बाद मैं उसे चूल्हा मीडियम या फास्ट आंच कर दीजिए, मैंने मीडियम कर दिया है और इसे बार बार चलाते हुए एक मिनट तक भून लीजिए लहसुन और हरी मिर्ची को। अब इसमें डाल देती हूँ मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इसकी मैंने छील निकाली और बारीक बारीक काट कर मैंने डाला है। आप चाहें तो इसको खुरच कर भी डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने स्टॉक निकाल कर यानी कि yakhni निकाल कर साइड पर रखी है। अब यहाँ पर एक मिनट फ्राई कर लीजिए टमाटरों को, एक मिनट हो जाए तो स्लो आंच करके इसे ढक कर दो तीन मिनट तक पकने दीजिए जब तक तेल नहीं छूट जाता और टमाटर नम नहीं हो जाते। चलिए टमाटर नम हो चुके हैं, तेल भी छूट चुका है, तो चूल्हा में कर देती हूँ फास्ट आंच और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ 200 ग्राम दही। आप चाहें तो फेंट कर डाल सकते हैं। और ये नॉर्मल टेम्परेचर है और ज़्यादा खट्टी भी नहीं है, मीठी भी नहीं है, कोई भी वैसी फ्लेवर वाली नहीं है। इसे डालकर बार बार चलाते हुए एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। थोड़ी सी मैं यहाँ हरा धनिया यानी कि कोथमीर बारीक कटा हुआ भी डाल देती हूँ। जब एक मिनट हो जाए, हल्का हल्का तेल ऊपर छूटने लगे तो हमारे जो चिकन हमने निकाल कर साइड पर रखी थी वो भी डाल दीजिए। उसे भी डालकर अब आप मीडियम आंच या फास्ट आंच पर इसे भी भून लीजिए। मैंने मीडियम आंच कर दिया है और इसे तकरीबन आधे एक मिनट तक भून लीजिए। जब आधा एक मिनट हो जाए, अब ये जो yakhni, जो पानी, जो स्टॉक जो आप कह रहे हैं वो डाल दीजिए। तो मुझे मिला है तकरीबन डेढ़ कप जितना yakhni, तो मैं वो डेढ़ कप डाल देती हूँ और मैं बाकी का ढाई कप फ्रेश पानी डाल देती हूँ। तो थोड़ा सा पानी तो मैंने उसमें चलाकर भी डाल दिया है मिक्सर जार के अंदर। तो टोटल मैंने कितने कप डाले पानी? चार कप। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए यानी कि हरा धनिया, नमक डाल दीजिए अपने चावल के भाग का। अच्छा, अब आप कैसे जज करेंगे ये पानी? तो अब मेरा जो चावल है वो तीन कप चावल है, तो उस हिसाब से मैंने चार कप पानी डाला है। अब इसे उबाल आ जाने दीजिए फास्ट आंच पर। जब उबाल आ जाए तो चावलों को नितार कर सारे इसमें डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर चावलों को पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक है ना ये ऑल द मोस्ट पानी ड्राई आउट नहीं हो जाता। जब ऑल द मोस्ट ड्राई हो जाए तो इसको कर दीजिए स्लो आंच और नीचे सबसे पहले तो मैं तवा रख देती हूँ कि चिटके ना। तवे को मैंने पाँच मिनट पहले फास्ट आंच पर अच्छा गर्म कर लिया था। अब इसके ऊपर मैं पतीली रख देती हूँ पुलाव की। अब इसके अंदर डाल दीजिए जो बिरिस्ता मैंने साइड पर बनाकर रखा है, पहले मैं वो डाल देती हूँ। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। तीन चार हरी मिर्चियाँ स्लिट मारकर डाल दीजिए, क्योंकि मैंने स्पाइस कम डाला है तो ये ऊपर से डाल दीजिए और ढक कर स्लो आंच पर दम पर कुछ वजन रख दीजिए और इसे पकने दीजिए पंद्रह बीस मिनट तक। मैं बीस मिनट के बाद खोलूंगी। चलिए बीस मिनट हो चुके हैं, मैं खोल लेती हूँ। चूल्हा कर दीजिए बंद। सबसे पहले तो ये तवा हटा दीजिए। आप चाहें तो इस तरीके से इसे फोड़ सकते हैं, मैं तो इसे फोड़ना कहती हूँ, मतलब चावलों को ऊपर नीचे करना।
और इसे मैं अभी ढक कर 15 मिनट तक ऐसे ही रहने देती हूँ, नीचे का तवा हटा दीजिए। अब जब तवा हट गया, 15 मिनट हो गई, तो ये देखिए बढ़िया से सेट हो जाते हैं। तब 15-20 मिनट हम ऐसे ही रहने देते हैं ना, तो वो चावल टूटते नहीं है, नहीं तो उसी समय आप निकाल लोगे ना तो चावल टूटने फूटने लगते हैं, तो इतने बड़े-बड़े ग्रेन्स दिखेंगे नहीं ना आपको। चलिए 15-20 मिनट के बाद यहाँ पर मैंने खोलकर इसे बढ़िया सी एक प्लेट में निकालती हूँ और गर्मा-गर्म इसे सर्व करती हूँ। ये बन गया हमारा बढ़िया सा फ्लेवरफुल वाला चिकन का पुलाव। अच्छा, मैं इसे जो इमली गुड़ की जो कचुम्बर आता है उसके साथ सर्व करती हूँ, उसका जोड़ है तो उसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इस रेसिपी में मैंने लहसुन के साथ जो मिर्चियाँ डाली थी वो कम डाली थी क्योंकि मुझे स्पाइस कम चाहिए था। आप आपके स्वाद अनुसार इस रेसिपी में स्पाइस एडजस्ट कीजिएगा। मैंने आधा बिरिस्ता रख दिया था, इस समय आधा बिरिस्ता मैं ऊपर से डाल देती हूँ। खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir डाल के फिर इसे सर्व कीजिए हमारे पुलाव को।
मुझे डेढ़ कप yakhni मिली, वो क्यों? क्योंकि मैंने फास्ट आंच पर चूल्हा रखा था बॉईल करने के लिए। अगर आप मीडियम आंच रखोगे तो आपको तीन चार कप तो आराम से मिल जाएगी yakhni, लेकिन अगर नहीं मिले तो मेरे तरह एक्स्ट्रा ऊपर से डाल दीजिएगा। मैंने दो प्याज का पहले बिरिस्ता बनाया था, लेकिन आपने टोटली स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर आपके पास रेडीमेड हो तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट बहुत अच्छा टेस्ट आता है बिरिस्ता डालने से। सबसे पहले आप चावलों को भिगाने से पहले ग्लास के हिसाब से या कप के हिसाब से मेजर कर लीजिएगा कितने कप हैं या कितने ग्लास हैं। समझो मेरे तीन कप थे तो मैंने चार कप पानी डाले। अगर आपके आपके कप के हिसाब से चार कप है तो आप पाँच कप पानी डालेंगे। जितना आपको स्टॉक मिले उतना लीजिए, यानी कि yakhni मिले उतना डालिए, उसके बाकी का जो है आप फ्रेश पानी डाल दीजिए।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।